हाई व्रीवन आज मैं आपको बताऊं कि सराप चुड़ाने की दवा के बारे में तो सबसे पहले तो हम यह जान लेते हैं कि कोई भी वेक्ति सराप पीता उसके पीछे का पकाड़न है गम यानि कि कोई भी वेक्ति अपने गम से अपनी एंजाइटी से उल्जन से पीछा चु कृक्षिञाा हो गया है तो आज हम जाने गई सराप चुडा ने की दवाके बारे में जिसका नाम है this all frame tablet इसके एक पुरानी शठाभ को चूडाने में सब्सक्षट सब्सक्नाइबban कंई वासंटे अफ़ी रोज एक टेबलेट लिनिहा लेकिन इस शराप पिने के बारा घूंटे बारा बर लेर के लाधितम एक टैबलेट टेबलेट के साइड एक्ट के लेने के बाद हेड़ेंग मुले सेस्किन रिसित इसके अलावा दिसल फिराम टेबलेट के जो सीवीयर साइड एक्ट है वह है नर्व इंफ्लामेशन यानिकि नसों मेंद्वर्म देखते सावधानियां के इस देबलेट को लेकर इस दभा के साराब का प्यूक बिल्कुल भी नहीं करना ही तो आपको मतली हो सकती है उल्टी हो सकती है पसीना जादा आएगा इसके अलाबा जो सी वियर परशानी देखी जाती इस टेबलेट को साराब कि साथ लेने पे वह हार्ट फेल्योर इसके अलाब अगर आप डिसुल फिराम टेट लेने के चौदा इन बात यह जब बंद हो जाएगी उसके चौदे दिन बात तक भी आपको सारा आपका सिवन बिल्कुल भी नहीं करना है इस ब्रबद को लेकर ज़रूरी बात इस टेबलेट को लेने से पहले आपको यह डिसाइड कर लेना है कि आपको मिर्गी नहीं आती इसके अलावा हिर्दय रोग नहीं है या फिर दिल को दोरा तो नहीं पड़ता है सिर पर चूट नहीं लगी है तपेदिक की दवा फिनाइन टोईन रक्त को पतला करने की दवा इन सब के साथ में आप डिसल फिराम टबलेट का इस्तमाल बिलकुल भी ना करें झाल झाल